देश विरोधी ताक्तों और बड़े अपराधियों के साथ संबंदों को लेकर भारती फिल्म इंडस्ट्री हमेशा शक के गेरे में रहा है कई ऐसे स्टार हैं जिनकी मौत के बाद एक बार फिर भारती फिल्म इंडस्ट्री के बड़े कलाकार शक के दाएरे में आ गए है के कलाकारों को भी अपराध की और धकेल दिया है अब यहां के कलाकार उन्हीं अपराधियों और देश विरोधी ताकतों की तरह व्यवहार करने लगे हैं कई फिल्मों में देश विरोधी सीन को लेकर बावाल भी हुआ तो कई अपराधियों की तरह जेल भी गए और कईयों पर मुकदमे भी चल रहे हैं ऐसे में भारती फिल्म इंडस्ट्री की सफाई करना क्या जरूरी हो गई है नए मामले में शाहरुक खान के संबंद ऐसे व्यक्ति के साथ होने का खुलासा हुआ है जिसे भारत सरकार ने देश विरोधी गतिविधियां चलाने के आरोप में काली सूची में डाल दिया है रहान सिद्की राकेश कौशल और दर्शन महता इन तीनों व्यक्तियों का नाम अब काली सूची में है रहान सिद्की पाकिस्तानी है और इवेंट मेनेजर है इसके अलावा रहान शाहरुक खान के बिजनस पार्टनर है कुफिया एजेंसियों ने टोनी असाई के साथ शाहरुक और गौरी के रिष्टों को भी सार्वजनिक किया है। टोनी असाई अमेरिका में रहता है और आर्किटेक्ट है। टोनी असाई कश्मीर के लिए भड़काओ इस्टेटमेंट देता रहता है। टोनी असाई शाहरुक खान और गौरी खान का आर्किटेक्ट भी है। कई मौकों पर इनकी तस्वीरे सार्वजनिक हुई है। बताया गया कि रेहान और टोनी असाई दोनों के आई असाई और पाकिस्तानी सेना के साथ संबंध भी उजागर हुए है। दुबई में एक शाहरुक खान के प्रापर्टी के प्रोजेक्ट का आर्किटेक्ट टोनी असाई रहा है। जबकि डिजाइनर गौरी खान है। टोनी कई इवेंट्स में शाहरुक खान के साथ देखा जाता है। मामला सामने आने के बाद बॉलिवुड में हडकम मच गया है। रहान सिदिकी के साथ कई और भी स्टार और डायरेक्टरों की फोटो सामने आई है। इनके साथ इनके रिष्टे की सच्चाई आना अभी बाकी है। खूफिया एजेंसियों के इस खुलासे के बाद अब बॉलिवुड पर कई सवाल उठ रहे हैं। वहीं इस मामले में एजेंसियां जरूरी समझेगी तो शाहरुक खान से भी पूस्ताच हो सकती है। इस खुलासे के बाद शाहरुक खान और गौरी खान की तरब से किसी भी तरह की सफाई सामने नहीं आई है। फैंस अपने पसंदीदा कलाकार को आधर्श मानते हैं क्योंकि वह उनकी परदों पर जिंदगी के मोह में फसे होते हैं। लेकिन रिल लाइफ इन कलाकारों की रियल लाइफ नहीं है। इंडर्श्ट्री के बड़े कलाकारों के घर की रोटी उनके फैंस के पैसे से खरी दी जाती है। और दर्शक उन्हें पसंद करते हैं तभी वे इतने बड़े अभिनेता बन पाते हैं। जब कलाकारी देश विरोधी की ताकतों के साथ सम्मन रखे तो उनकी देश भक्ती पर सवाल भी खड़े होंगे।